liver की सफाई करने का इससे सस्ता और आसान तरीका इंटरनेट पे कोई नहीं बताएगा आपको। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है Roganusar में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट, बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो के साथ है। जी हाँ दोस्तों, स्वस्थ रहने के लिए liver का स्वस्थ होना बहुत ही ज़रूरी होता है, क्योंकि यह हमारे शरीर में अनेक महत्वपूर्ण शारीरिक गतिविधियों को नियंत्रित करता है और शरीर को सुचारू रूप से कार्य करने में मदद करता है। यह खाना पचाने में भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। इसके अलावा liver न सिर्फ इम्यूनिटी को बढ़ाता है, बल्कि यह पोषक तत्वों के संचय में भी सहायक होता है। liver शरीर को बेहद महत्वपूर्ण अंग है, क्योंकि इसके कई कार्य होते हैं। यह शरीर से जहरीले रसायन यानी टॉक्सिन्स को बाहर निकालता है, पित्त का उत्सर्जन कर एंजाइम को सक्रिय करता है, liver प्रोटीन और कोलेस्ट्रॉल का उत्पादन में भी मदद करता है। इसके अलावा liver कुछ मिनरल्स, विटामिन ए और आयरन का स्टोरेज भी करता है। जी हाँ दोस्तों, लेकिन liver से हमारे शरीर में बहुत ही भयंकर रोग हो सकते हैं। लेकिन अगर आप सस्ते और बहुत ही आसान जो आप डेली यूज करते हैं उससे भी आप liver की सफाई कर सकते हैं। अगर आप डेली ऐसा करते हैं या फिर हफ्ते में, महीने में इसका उपयोग करते हैं तो आपका liver हमेशा स्वस्थ रहेगा और आप लंबा जिएंगे, जो कि आज हम आपको सभी तरीके बताएंगे। लेकिन इसके लिए आपको वीडियो पूरी देखनी होगी, क्योंकि हम नहीं चाहते कि आपसे कोई भी खास जानकारी छूटे। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखें।
दोस्तों, हमारे वीडियो को लाइक करना ना भूलें, इससे हमारा मोटिवेशन अप होता है। साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन दबाने के साथ ही ऑल नोटिफिकेशन को ज़रूर ऑन कर लें, ताकि जब भी मैं नए वीडियो अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन आपको आपके मोबाइल पर मिल जाए। इसके लिए ऑल नोटिफिकेशन को ज़रूर सेलेक्ट करें।
नंबर 1, नींबू। जी हाँ दोस्तों, नींबू liver के लिए बेहद ज़रूरी माना जाता है। नींबू खाने से liver साफ और स्वस्थ रहता है। नींबू में पाया जाने वाला डी-लिमोनेन नामक तत्व liver की कोशिकाओं को एक्टिव करता है, जिससे liver साफ होता है। नींबू liver के जरिए खनिज के अवशोषण को भी बढ़ाता है। अगर आप रोज नींबू पानी पीते हैं तो आपके liver को जबरदस्त फायदा मिलेगा और आपका शरीर तंदुरुस्त रहेगा। नंबर 2, हल्दी। जी हाँ दोस्तों, हल्दी एक ऐसा अद्भुत मसाला है जो न खाने को रंग देता है बल्कि liver की गंदगी हटाने का भी काम करता है। जी हाँ दोस्तों, यह एंजाइम को बढ़ाने में मदद करता है जो शरीर से विषाक्त पदार्थों को बाहर निकालकर हमारे शरीर को साफ रखती है। इसके लिए आधा चम्मच हल्दी को एक गिलास गर्म पानी के साथ काली मिर्च के साथ सुबह सबसे पहले सेवन करना चाहिए। नंबर 3, जूस। जी हाँ दोस्तों, liver के लिए पपीता बेहद ही लाभकारी होता है। आप इसका जूस भी पी सकते हैं। liver को मजबूत बनाने के लिए भी पपीता काफ़ी कारगर साबित हो सकता है। पपीता liver को डिटॉक्सिफाई करने में भी सक्रिय रूप से कार्य करता है। आप हफ्ते में पपीते का सेवन कम से कम 2 बार जरूर करें।
नंबर 4, चीनी। जी हाँ दोस्तों, टेबल शुगर और अन्य तरह के मीठे पदार्थों से बचें। मीठे खाद्य पदार्थ आपके शरीर में आवश्यक कुछ एंजाइम को उत्पादन की क्षमता को रोकते हैं। इससे शरीर में ग्लूकोज की मात्रा बढ़ जाती है। आपको रोजाना 20 से 30 ग्राम या उससे कम ही चीनी का सेवन करना चाहिए। नंबर 5, लहसुन। जी हाँ दोस्तों, liver को स्वस्थ रखने के लिए आप लहसुन खा सकते हैं। लहसुन खाने से liver में मौजूद एंजाइम्स एक्टिव हो जाते हैं। लहसुन का सेवन करने से liver saaf करने में भी मदद मिलती है। लहसुन खाने से liver की ताकत भी बढ़ती है।